नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. आश्विन माह की अमावस्या, सर्वपितृ अमावस्या जिसे हम कहते हैं, इस दिन पितरों की विदाई और श्राद्ध करने का दिन होता है। ऐसे में इस दिन पितरों का आशीर्वाद पाने के लिए ब्राह्मणों को भोजन कराकर उन्हें दक्षिणा देकर विदा करना चाहिए। आप ब्राह्मणों को भोजन कराएँ या गरीब व्यक्तियों को भी आप भोजन करा सकते हैं। लेकिन इस तिथि पर अगर आप गाय, कुत्ता, कौए को भोजन कराएँ तो इससे पितृ तृप्त होते हैं, प्रसन्न होते हैं। सर्वपितृ अमावस्या के दिन दोपहर के समय जो गोबर का उपले होते हैं उसको जलाकर उसके ऊपर अगर आप खीर का भोग लगाते हैं, अगियारा जिसको देना कहते हैं, अगर दें या फिर दूध, चावल, चीनी डालकर ही दें तो इससे भी पितृदेवों को संतुष्टि मिलती है। चूँकि अमावस्या का दिन है तो पशु पक्षियों, जीव जंतुओं को शक्कर के साथ आटा भी खिला सकते हैं, हरा चारा खिला सकते हैं। आपको ऐसा करने से पितृदोषों से मुक्ति मिल जाएगी। तो पितृपक्ष में पशु पक्षियों को अन्न जल देने का विशेष लाभ है, ऐसी मान्यता है। इनको भोजन देने से स्वयं पितरों को भोजन प्राप्त हो जाता है। तो सर्वपितृ अमावस्या पर शाम के समय पीपल के पेड़ के नीचे घर के पूजा स्थान जो ईशान कोण होता है वहाँ पर गाय के घी का एक दीपक जरूर जलाइए। याद रखिए, गाय के घी का दिया, इस दीपक में एक चुटकी काला तिल डाल दें और दीपक के नीचे भी तिल रखिएगा। ऐसा करने से सभी सुखों की प्राप्ति होगी। ज़्यादा तिल आपको यूज नहीं करना, दो चार दाने। तो सर्वपितृ अमावस्या पर बाधाओं से छुटकारा पाने के लिए सुबह किसी तालाब या नदी के किनारे जाकर भी आप मछलियों के निमित्त आटे की गोली डाल सकते हैं। इस दिन माना जाता है कि कुछ कार्य ऐसे हैं जो भूल कर भी नहीं करना चाहिए। किसी के साथ बुरा व्यवहार ना करें, किसी का अपमान ना करें और इस दिन भूल कर भी मांस मदिरा का सेवन ना करें। बाल नाखून भी मत कटवाइए, वरना ये अशुभ माना जाएगा। जो कोई भी व्यक्ति आपके पास कुछ लेने आए उसको खाली हाथ ना लौटाए, लेकिन वो एक दीपक कहाँ जलाए कि पितरों के रास्ते में जो अंधेरा है उसको उजाला कर दे। देखिए, इस अमावस्या तिथि पर घर के मुख्य दरवाजे के बाहर, याद रखिए, घर के मुख्य दरवाजे के बाहर आप निकलकर दक्षिण दिशा की तरफ दीपक का लौ होगा, एक मिट्टी का दिया जलाएं। इस दीपक के नीचे आप थोड़ा सा काला तिल रख दें। दीपक सरसों के तेल का होगा, इसमें रुई की बाती होगी और इस दीपक में आप या तो काली उड़द के दो चार दाने रख दें या फिर काला तिल के दाने रख दें और इस दीपक का लौ दक्षिण दिशा की ओर होगा। दीपक जलाने के बाद वहाँ पर थोड़ी सी मीठी वस्तु, आप चाहें तो सफ़ेद मिठाई या थोड़ा सा शक्कर वगैरह, चीनी वगैरह रख सकते हैं और थोड़ा सा जल रख दीजिएगा किसी पात्र में। और ऐसा अगर आप रात शाम में करना है ऐसा करने से पितृदेवों के रास्ते में जो अंधेरा है वो समाप्त हो जाता है और पितृ आपको भर भर कर आशीर्वाद देते हैं। बहुत सिंपल है, आप ज़रूर करें। और इस दिन अगर आप कुत्ते को मिट्टी के पात्र में दूध आप रख दें, थोड़ा सा दूध आप अपने घर से बाहर निकाल कर कहीं मिट्टी के पात्र में डाल दें कुत्ते के निमित्त, अगर वो कुत्ता खा ले, इस दूध में एक चुटकी काला तिल डाल दीजिएगा, तो अगर वो कुत्ता इस दूध को खा ले तो आपका पितृ संतुष्ट है, ऐसा आप समझ सकते हैं या समझना चाहिए। ये थी सिंपल तरीका आप कैसे अपने पितरों को प्रसन्न करें। आप वैसे तो पीपल के नीचे एक दिया जलाएंगे ही, तो क्योंकि ये दिया आप, आप चाहें तो किसी भी अंधेरे जगह पर रोड किनारे भी दीपक जला सकते हैं, लेकिन विधान वही होगा। हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब कीजिएगा, अपनों से शेयर करें, कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें। धन्यवाद।